नमस्ते। आप सभी से अनुरोध है कि कृपया हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में जो आपको क्यूआर दिख रहा है उसको स्कैन करके हमें सपोर्ट करें। हमारे सब्सक्रिप्शन प्लान्स आप ज्वाइन कर सकते हैं और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। एक पुरानी कहावत है, मुझे याद आ गई, मेरी नानी जी कहा करती थी कई बार, कहती कि तेते पाँव पसारिए जेती लांबी सौर। सौर का मतलब चादर से होता है, रजाई से होता है। तो पुराने ज़माने में क्या होता था कि रजाइयाँ जो थी ना वो कई बार छोटे साइज़ की होती थी, तो आपके पैर जो थे वो बाहर निकल जाते थे रजाई से। तो उसके लिए ये कहावत बनी थी कि भैया अगर रजाई छोटी है या चादर छोटी है तो पैर अपने मोड़ दो, पूरे मत आप जो है वो उसको फैलाओ, या तो फिर रजाई बड़ी बनवाओ, चादर बड़ी बनवाओ। तो ये जानते हैं क्या हो रहा है, ये ये पूरा का पूरा जो मुहावरा है ये पूरी तरह से हमारे लेफ्टिस्ट पंचमक्कार कबाल पर पूरी तरह से लागू हो रहा है। क्यों लागू हो रहा है? क्योंकि जितना ये हल्ला कर रहे हैं, ये कांवड़िया यात्रा में, कांवड़ यात्रा वाले मार्ग में नाम लिखाने की जो निर्देश दिए योगी आदित्यनाथ सरकार द्वारा, वैसे वैसे वो मामला और जोर पकड़ता जा रहा है और दायरा और बढ़ता चला जा रहा है। अब आपको लेटेस्ट बताता हूँ, पहले मैंने आपको बताया था, पहले क्या बताया था आपको, सबसे पहले जो है ये आदेश जारी हुआ मुजफ्फरनगर पुलिस द्वारा, मुजफ्फरनगर पुलिस ने, और उसको उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर के हिसाब से जारी किया कि भाई ऐसा है कि रास्ते में जो लोग भी हैं, ढाबे वाले, फल वाले, सब्जी वाले, या जो आपके फ्रूट जूस है, जितने भी जिसी प्रकार के भी खाद्य पदार्थ हो गए, खाने पीने वाले जितने भी हैं, वो सब अपने नाम लिख लें और नाम लिख के टांग दें। क्योंकि पहले घटनाएं ऐसी हो चुकी थी कि नाम नहीं लिखा हुआ था, नाम कुछ और था, नाम राम था, नाम श्याम था, नाम नारायण था, अनमोल था, और पीछे भाईजान बैठे हुए थे, और लोगों को जब पता चला तो उन्होंने आपत्ति की, उसमें झगड़े हुए। तो उन्होंने तो लॉ एंड ऑर्डर की दृष्टि से ये निर्देश जारी किए, उसके ऊपर थोड़ा हल्ला हुआ। हल्ला हुआ तो सहारनपुर के डीआईजी साहब, जिसमें मुजफ्फरनगर पड़ता है, उन्होंने आके कहा कि अच्छा हम कहते हैं कि भाई इसको स्वेच्छा से लागू किया जाए। तो बेचारे हमारे जो कबाल वाले हैं वो सेलिब्रेट भी ठीक से नहीं कर पाए थे, उसका उत्सव भी नहीं मना पाए थे, तब तक उसको योगी जी ने कहा कि अब यह पूरे प्रदेश में लागू होगा। यानी राज्य सरकार की ओर से पूरे प्रदेश सरकार, पूरे प्रदेश में इसको लागू कर दिया गया कि साहब के पूरे प्रदेश में कांवड़ यात्राओं के मार्ग पर यह लागू होगा।
तो फिर थोड़ा और हल्ला गुल्ला हुआ, जब और हल्ला गुल्ला हुआ तो भाई साहब लोगों ने सबसे पहले Jaipur Dialogues ने ही पहल की थी और बाकी और भी हमारे घूमता आईना वाले अनुपम मिश्रा जी निकाल के ले आए थे इसको पूरा, और सब उन्होंने पूरा डिटेल देते हुए उनसे कह दिया कि भैया ये तो टू थाउजेंड सिक्स का एक्ट है। हमने आपको Jaipur Dialogues से ये बता दिया था कि न केवल 2006 का एक्ट है, ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट का भी प्रावधान है, ये आपके जो जीएसटी जो है उसका भी प्रावधान है, जीएसटी एक्ट का भी प्रावधान है, और अन्य बहुत सारे एक्ट हैं, उनमें सब में ये प्रावधान है कि भाई जो भी इस्टेब्लिशमेंट होगा उसमें एक प्रोमिनेंट स्थान पर, बिल्कुल जो स्पष्ट दिखाई पड़े बाहर से, ऐसे स्थान पर वहाँ पर आपको प्रोपराइटर का नाम और अन्य जो विवरण है, डिटेल्स हैं, जिसमें स्टाफ का नाम भी हो सकता है, आपके शॉप एस्टैब्लिशमेंट एक्ट है, इनमें होता है ये सारा का सारा। तो ये जब ये स्पष्ट हो गया और संभवतः ब्यूरोक्रेसी को या तो पता होगा या नहीं भी पता होगा, लेकिन इतनी जब डिबेट की, जब हमारे लेफ्टिस्टों ने हल्ला मचाया और जब हम लोगों ने काउंटर किया इसको, एक बात तो ये बता दें कि ये पूरा का पूरा जो है ना, ये ये एक नैरेटिव वॉर टाइप का था और उस नैरेटिव वॉर में आपकी जीत हुई है। उस जीत के लिए थोड़ा बहुत श्रेय आप हमारे जैसे लोगों को भी दे सकते हैं और इसमें बहुत बड़ी जीत हुई है। जीत इसलिए हुई है कि जो चीज़ें दबी छुपी हुई थी और जो ये पता नहीं था कि भाई ये इस प्रकार के नियम और कानून है, वो सबको पता चल गए। इतने पता चल गए कि साहब आज एक देख रहा था मैं कि कोई गणपति ढाबा वाले जो है भाईजान, वो गणपति ढाबा चला रहे थे इतने दिनों से मेरठ में, जब पता चल गया लोगों को तो वो गणपति ढाबा उनको बेचना पड़ गया है। बीबीसी ने उसको कवर किया है। अब बीबीसी कितना भी रोल है भाई, गणपति ढाबा नाम से क्यों कर रहे हो? तो कह रहे हैं हमारा संवैधानिक अधिकार है, गणपति बप्पा जो है वो हमारे भी पूर्वज है। लो जी, एक तरफ तो इस्लाम में यह पूरी तरह से मुमानियत है कि आप अपने गैर इस्लामी पूर्वजों को याद करें, क्योंकि वो जाहिलियत कहलाती है, वो ज़माना जाहिलियत कहलाता है। प्रॉफेट ने यानी नबी हुजूर ने अपनी माँ के ऊपर लानत भेजी, अपने चाचा के ऊपर लानत भेजी, कभी भी अपने बाप का फातिहा नहीं पढ़ा। बाप तो उनके पैदा होने से पहले ही फौत हो गया था, और उनकी क्या गलती थी या उसके पुराने जो उनके वंशज थे, तब तक तो इस्लाम इस धरती पर आया नहीं था। लेकिन नहीं, वो सारे के सारे जो है वो दोज़ख जाएँगे।
जो कलमा नहीं पढ़े, चाहे इस्लाम तब तक आया हो या चाहे नहीं आया हो। तो इसलिए ये जो हमारे भाईजान कह रहे थे कि हम तो गणपति जी को मानते हैं और गणपति तो हमारे देश की संस्कृति का हिस्सा है, हमारा संवैधानिक अधिकार है कि हम गणपति ढाबा इसका नाम रखें। कौन मना कर रहा है यार तुम गणपति ढाबा नाम रखो, तुम राम ढाबा नाम रखो, तुम श्याम ढाबा नाम रखो, हाँ? तुम पार्वती ढाबा नाम रखो, कुछ भी रखो, अपना नाम ज़रूर लिख दो नीचे। बस इतनी सी तो बात कही जा रही है। आपको किसी भी प्रकार का ट्रेडमार्क लेने में कहीं कोई आपत्ति नहीं है, वो एक सेक्युलर लॉ है, उस सेक्युलर लॉ के अंतर्गत आप जैसा चाहें वैसा अपने एस्टैब्लिशमेंट का नाम रख सकते हैं, नाम रख के उसको आप डिस्प्ले कर सकते हैं, उसको एडवर्टाइज कर सकते हैं, जो चाहे उससे आप कर सकते हैं, पूरे के पूरे आप अपने ट्रेड रिलेशंस कर सकते हैं, आप जिससे चाहे उससे सौदा कर सकते हैं, आप जिससे चाहे उससे बिज़नेस कर सकते हैं उसी नाम से। लेकिन अपना नाम भी साथ में लिखना पड़ेगा भाई, भाईजान को। उसके बिना काम नहीं चलेगा कि भाई ये ओनर कौन है, इस पार्वती ट्रेडमार्क का ओनर कौन है। जैसे कृष्णा हींग, उसकी ओनर कौन थी? अस्मा खान पठान। किस चीज में पकड़ी गई? ड्रग पेडलिंग में। हिमालय, सब जानते हैं हिमालय आयुर्वेदिक कंपनी, ओनर कौन है? भाईजान है। तो ये बताने में कहाँ समस्या है भाई? अब क्या हुआ, ज्यादा और हल्ला गुल्ला हुआ भाई साहब, तो हम बताते हैं आज क्या आदेश जारी हो गया लेटेस्ट। और इसको देख के तो भाई अच्छे अच्छों की हवा खिसक जाएगी। अब अब देख लो, जो लोग कह रहे थे ना कि साहब कि अच्छा चलो ये कांवड़ यात्रा भर है हम लगा लेते हैं, ये समाचार आया है भाई, जागरण में आज आया है और ये राजीव वाजपेयी की बाईलाइन से है। कहते हैं कि साहब के खाने पीने की सामग्री बेचने वालों को नाम प्रदर्शित करने पर ये बता दिया गया है कि नाम प्रदर्शित नहीं करने पर दो से दस लाख जुर्माने का नियम है। लाइसेंस प्रदर्शित न करने पर नोटिस के बाद खाद्य सुरक्षा अधिकारी जुर्माना लगा सकते हैं। बिना पंजीकरण के खान पान का सामान बेचने वालों के खिलाफ दो लाख जुर्माना लग सकता है। और अब ये कहा गया है कि भाई अब तो भाई लखनऊ में भी सख्ती से इस अधिनियम का पालन करवाया जाएगा और पूरे प्रदेश में सारे स्थानों पर इसका सख्ती से पालन किया जाएगा, सदैव सर्वदा। मतलब ये कि अगर चुपचाप मान लिए होते लेफ्टिस्ट और ज़्यादा हल्ला गुल्ला नहीं किए होते तो ये सदैव सर्वदा के लिए सख्त कानून पूरे प्रदेश में लागू नहीं हो गया होता। अब ये पूरे प्रदेश में सदैव सर्वदा के लिए लागू हो गया। लो कर लो बात। अब तो भैया पप्पू और मुन्ना के साथ जुम्मन भी गए। ले सिय राम मैं सब जग जानी, करहूं प्रणाम ज़ोर जुग पानी। सब बराबर हो गया। अब कोई कांवड़ यात्रा का रूट नहीं, अब कोई मुजफ्फरनगर, सहारनपुर और हरिद्वार नहीं। ये पुष्कर धामी जी भी इसका तो फॉलो करेंगे ना, उनके यहाँ भी तो यही एक्ट है लागू। लिस्ट थ्री का एक्ट है, सारे स्टेट्स को अलग अलग रूल्स बनाने के स्वतंत्रता है। और भैया अब देखा देखी, अब आप देख लेना, ये मध्य प्रदेश में भी लागू होगा, राजस्थान में लागू होगा, सब जगह लागू करना पड़ेगा। जहाँ लागू नहीं होगा वहाँ लोग हाईकोर्ट जाके लागू करवाएँगे। जैसे नीतीश कुमार जी हो सकता है ना लागू करें तो लोग पटना हाईकोर्ट चले जाएँगे। सुन लो भाई पटना वालों, जाओ अपने हाईकोर्ट में, ये तो फ़ूड सेफ्टी स्टैंडर्ड एक्ट है, सेंट्रल एक्ट है 2006 का, रूल्स बने हुए हैं आपके यहाँ, करवाओ लागू इसको। पश्चिम बंगाल में भी करवाओ, सब जगह करवाओ, करना आवश्यक। तो इसीलिए कहते हैं भैया चौबे जी, ज़्यादा छब्बे बनने के चक्कर में ना पड़ा करो। अब छब्बे बनने जाओगे तो दुबे भी नहीं रह जाओगे, खाली बे बे हो जाएगा, अबे तबे करना पड़ेगा तुमको, तुम्हारे साथ अबे तबे हो जाएगा, ध्यान रहे। तो ओवर स्मार्टनेस जो है, अंग्रेज़ी में भी कहावत है ये, over smartness kills the cat. Over smartness के चक्कर में ए बिल्ली तो गई। अब तो जान लो भैया, जुम्मन प्यारे, अब्दुल प्यारे, जुबैर, खसलू, शहजाद, मुन्ना खां, सब जान लो। चाहे आप बांदा में बैठे हो, कांवड़ यात्रा के रूट पे हो या ना हो, चाहे प्रयागराज बैठे हो, कांवड़ यात्रा के रूट में हो या ना हो, चाहे आप शाहजहानपुर बैठे हो, पीलीभीत बैठे हो, खीरी बैठे हो, लखीमपुर बैठे हो, कहीं बैठे हो, अब नाम प्रदर्शित करना पूरे Uttar Pradesh में आवश्यक हो गया है। गलत फहमी में न रह जाना, गड़बड़ न कर जाना। अभी योगी महाराज जो है बाबा जी, वो वैसे भी तेवर में है ना, उनको बहुत ज़्यादा जो है तंग किया गया है। बीजेपी वालों ने नहीं तंग किया है, वो जो वैसे भी अपनी पावर दिखाने के मूड में है। तो भैया उस चक्कर में तुम न फंस जाना, समझे हो? जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।